आज हम कच्छा दस्कें भौते विज्ञान की प्रथम पाठ प्रकास का गोली दर्पलों पर परावर्तन परचर्चा करेंगे जैसा कि आप जानते हैं प्रकास क्या है तो हम जानते हैं कि प्रकास से एक प्रकार की उर्जा है, जो वाता और और में इस्तित वर्ष्टों को दिखाने का कार करती है, अर्थात हमें साहता ब्रदान करती है, ठीक, तो इससे हमें यह बास में आते हैं कि प्रकास में उर्जा होती है, जो हमें वाता और में इस्तित व गुड़ हेड़ी है तो यहां पर हम जानते कि प्रकास के निम्रखित गुड़ होते हैं जैसे प्रकास सिधी रखा में चलती है निर्वात में प्रकास के चाल 3 into 10 के पावर 8 मीटर पर सेकेंड होती है प्रकास बिद्दु चुमकी तरंगों के रूप में चलता है प्रकास तथा दुर्वड का भी गुड़ होता है तो इस प्रकार हम लोग इतनी सारी चीजे प्रकास के बिद्दे बिक से में बता सकते हैं तो है है अब यदि हम इस बात पर विचार करें कि प्रकास के अधार पर वर्ष्थवें होती है वो कितने प्रकार के होती है ठीक है nouveaux ऑप horror वस्त्वी और इसी को हम लोग बोलते हैं प्रदिप्त वस्त्वी भी ठीक तो आप जानते कि प्रदिप्त वस्त्वी या दिप्त वस्त्वी ऐसी वस्त्वी होती हैं जिसके पास अपना स्वयम का प्रकास होता है जिसके पास अपना स्वयम का प्रकास होता है ऐसी वस्त्वी हम लोग बोलते हैं दिप्ट वस्तुएं जैसे लिखा गया है पर ऐसी वस्तुएं जिसमें स्वेम का प्रकास हो दिप्ट वस्तुएं कहलाती है ठीक है एक्जांपल में आप ले सकते हैं सूर्य, तारे, मुंबत्ति, लाल्टेन, बल्ब, आदि तो इन सब के पास अपना स्व वाइम का प्रकास है। अब बात करते हैं अधिप्तवस्तू को स्वैम का प्रकास नहीं होता। यानि ऐसी वस्तों जिससे में स्वयम का प्रकास ना हो ऐसी वस्तों को हम लो अधिप्त वस्तों करते हैं ठीक इसके एग्जापल जैसे इट पत्थर कुर्सी में इत्यादी इन सब में कोई प्रकास नहीं होता मतलब कि यदि आप इसे अंधेरे में रख दें तो यह दिखाई नहीं देगा यदि इसके पास अपना प्रकास होता तो यह दिखाई देता हम बात करते हैं लोग प्रकास का परावर्तन प्रकास का परावर्तन क्या होता है प्रकास के परावर्थन में कोई प्रकास किरर होती है चुकि किसी एक समांग माध्यम एक समांग प्रकार के माध्यम से आती है और किसी परावर्थकतल से यदि टकरा करके फिर उसी माध्यम में चली आती है जब कोई प्रकास के रव किसी एक समान माध्यम से आती है और किसी परावर्थक तल से टकरा करके यदि फिर उसी माध्यम में चली जाय तो इस घटना को हम लोग प्रकास का परावर्थन कते हैं कि जैसे यहां पर लिखा गया है, जब प्रकास किसी पालिशदार वाच चिकने तल पर गिरता है, तो उसका अधिकान सभाग वापस लौड जाता है, प्रकास के चिकने तल से टकरा कर लौड ने की इस प्रक्रिया को प्रकास का परवर्तन कते हैं, वही मतलब है, कि यदि कोई प्रकास किरण एक समान प्रकार के माध्यम से आती है और यदि किसी परावर्तन से टकरा करके फिर उससे माध्यम में चली जा तो इस घटना को प्रकास का परावर्तन करते हैं प्रकास के परावर्तन के तो नियम होते हैं प्रकास के परावर्तन के जो जार ही टकरा करके उसे परावर्तक तल अब बात करते हैं परावर्तन के नियम की तो परावर्तन के हम जानते हैं कि नियम की दो नियम होते हैं पहला आपतित किरड परावर्तित किरड और अभिलम तीनों एक तल में होते हैं दूसरा आपतन कोड सदय परावर्तन कोड के बराबर होता है आपतन कोड सदय परावर्तन कोड के बराबर होता है यह प्रकास किरड आ रही है इसे बोलते है आपतित किरड और यह जा रही है टक अभिलम के साथ जो कोड बनाती है उसे बोलते हैं अभिलम के साथ जो कोड बनाती है उसे बोलते हैं अभिलम के साथ जो कोड बनाती है उसे बोलते हैं परावर्तन कोड ठीक यदि हम इसमें कुछ और बात करें तो इसमें कुछ पॉइंट्स होते हैं जिसें आपको याद रखना चाहिए जैसे परावर्थन की क्रिया में हम जानते हैं कि आप रित्ती आपरिवर्तित रहता है प्रवर्तन के ख्रिया में आवरिति आपरिवर्तित रहता है तथा चाल और तरंगदेर्द भी आपरिवर्तित रहता है मतलब ये दोनों रासियां जो हैं वो क्या रहती हैं आपरिवर्तित रहती हैं ठीक है धन्यूबद